नमस्कार दोस्तों, दास technical hub में आपकी स्वागत है एक बार फिर नई वीडियो के साथ। दोस्तों आज हम लोग रिपेयर करना सीखेंगे 5 वाट LED bulb जो दोस्तों बजाज कंपनी की है। सबसे पहले होल्डर पे लगा के देख लेंगे। यहाँ पर दोस्तों बिल्कुल भी कोई रिस्पॉन्स नहीं है। इस होल्डर पे दोस्तों लाइट है या नहीं, एक बार दूसरी लाइट लगा के देख लेंगे। तो दोस्तों इसमें लाइट बिल्कुल है। तो चलिए बिना देर करे वीडियो करते हैं हम start. Welcome to my channel Das technical hub. इस चैनल पर सभी प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक सामान रिपेयर करना सिखाए जाते हैं, जैसे कि दोस्तों LED bulb, mosquito racket, Bluetooth speaker, school project, mobile charger, steam vaporiser आदि। तो सबसे पहले हम खोलेंगे दोस्तों इसके डिफ्यूज़र। डिफ्यूज़र खुल गई। डिफ्यूज़र खोलते के साथ ही दोस्तों एमसीपीसी भी नज़र आती है। यहाँ पर दोस्तों पाँच एसएमडी लगी हुई है एक वाट में। ये पाँच वाट की है तो दोस्तों पाँच एसएमडी लगी हुई है एक वाट में। किसी किसी में दस भी हो सकती है अगर हाफ वाट में लगी हो तो। यहाँ एक वाट में लगी हुई है। तो यहाँ पर दोस्तों हमने मल्टीमीटर ले लिया। सबसे पहले एक बार इसकी आउटपुट सप्लाई को चेक कर लेंगे। तो दोस्तों आउटपुट सप्लाई बिल्कुल भी कम आ रही है, दो तीन के बराबर, दो तीन आ रही है। तो इससे हमारी एलईडी ग्लो नहीं करेगी। इसकी हंड्रेड परसेंट इसकी ड्राइवर सर्किट में कोई ना कोई फॉल्ट निकलेगा। तो सबसे पहले हम ड्राइवर सर्किट को करेंगे बाहर। यहाँ पर दोस्तों हमने ऊपर के दोनों वायर हटा देने हैं। और इस तरीके से दोस्तों पेचकस की मदद से ऊपर से निकाल लेंगे। किसी किसी में निकल जाती है, कोशिश करेंगे। देखिए इसमें निकल गई। अगर ऊपर से इस तरीके से हीट सिंक बाहर आ जाती है तो दोस्तों बी ट्वेंटी टू कैप जो होल्डर में लगती है वो निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इस तरीके से सर्किट आपकी बाहर आ सकती है। सर्किट हमारी बाहर आ गई है। यहाँ पर एक बार फिजिकली चेक कर लेंगे। फ़िल्टर सबसे पहले देखेंगे दोस्तों, फ़िल्टर कई बार फटने के कारण सप्लाई कम आती है। तो यहाँ पर देखिए इसकी फ्यूज़ उड़ी हुई है। एक बार चिमटी से चेक कर लेंगे, यानी कि हमारा सीरीज लाइन की चिमटी है ये। अब देखिए यहाँ पर फ्यूज वैसे ख़राब ही है, देखने में लग रहा है। एक बार हमने फिर भी चेक कर लिया। फ्यूज़ के आगे हम मल्टीमीटर से इसके आउटपुट सप्लाई चेक कर लेंगे।
तो यहाँ पर देखिए दोस्तों सप्लाई आ रही है, पर दोस्तों सीरीज लाइन भी हमारा ग्लो हो रहा है। देखिए आपको वीडियो में दिख रहा होगा सीरीज लाइन हल्की ग्लो हो रही है। तो यहाँ पर सर्किट में कुछ ना कुछ शॉर्ट ज़रूर होगा। तो सबसे पहले हम फ्यूज़ को निकाल देंगे। कभी भी दोस्तों एलईडी बल्ब आप रिपेयर करते हो तो सबसे पहले आप सीरीज लाइन ज़रूर बनाएं, सीरीज लाइन से ही चेक करें। सीरीज बोर्ड कैसे बनाना या सीरीज लाइन कैसे बनानी होती है, अगर वो वीडियो आपको देखनी है तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हो। मैंने इसके लिए अलग से एक वीडियो बना रखी है। यहाँ पर दोस्तों हमने एमओबी निकाल लिया। एमओबी को एक बार चेक कर लेंगे। देखिए एमओबी बिल्कुल ओके है, सीरीज लाइन से चेक हो जाती है। अगर ये ओपन होता तो सीरीज लाइन ग्लो हो जाता। एमओबी चेक करना दोस्तों बहुत ज़रूरी है। अगर फ्यूज आपकी उड़ जाती है तो एमओबी सबसे पहले आप चेक कीजिए। उसके बाद दोस्तों हम चेक करेंगे ब्रिज रेक्टिफायर। ब्रिज रेक्टिफायर दोस्तों सीरीज लाइन से भी चेक कर सकते हो, मल्टीमीटर से भी चेक कर सकते हो। सीरीज लाइन से हम चेक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों देखिए कंपनसी आ रही है, यानी कि ये साइड ठीक है, ये साइड भी ठीक है। आप दोस्तों कोने कोने पे देखेंगे, यहाँ पर देखिए दोस्तों बिल्कुल फुल ग्लो हो रही है, यानी कि एक तरफ शॉर्ट हो चुका। इस कोने पे देखिए दोस्तों ये कोना जो है शॉर्ट हो रखा है। ब्रिज रेक्टिफायर चेंज करने के लिए हम पहले सबसे पहले दोनों तरफ शोल्डर लगाएंगे। बहुत ही आसान है दोस्तों, कई बार बहुत से लोग इसकी प्रिंट उखाड़ लेते हैं। बहुत ही आसान तरीके से मैं बताने की कोशिश करूंगा। प्रिंट भी नहीं उखड़ेगी और बड़े प्यार से ब्रिज रेक्टिफायर चेंज हो जाएगा, चाहे ब्रिज रेक्टिफायर हो चाहे आईसी हो। देखिए इस तरीके का सुई की मदद से हमने एक औजार बनाया है और यहाँ पर हल्की सी यहाँ पर टच करेंगे और शोल्डर के ऊपर आयरन रखेंगे तो एक तरफ का देखिए एक तरफ की निकल गई। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, आयरन लगा के झाड़ देंगे, सारे शोल्डर गिर जाएंगे यहाँ पे। देखिए अब दूसरी तरफ दोस्तों हमने एक चिमटी ले लेना है। अब चिमटी की मदद से हमने निकाल लेना है, बड़े प्यार से निकल जाएगी दोस्तों। देखिए कितना आराम से निकल गया। अब देखिए इसकी प्रिंट भी बिल्कुल साफ है।
ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल प्रिंट हमारी एकदम बिल्कुल ओके है। यहाँ पर दोस्तों हमने नाइन वाट की एक डीओबी ले लिया। डीओबी से हम निकाल लेंगे एक ब्रिज रेक्टिफायर। ये ख़राब डीओबी है दोस्तों, आप भी इस तरीके से निकाल कर लगा सकते हो। एम बी टेन कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अगर शर्त यह है एक बार चेक कर लेना, सही है होना चाहिए। डीओबी ख़राब है पर इसकी ब्रिज रेक्टिफायर सही है। यहाँ पर दोस्तों लगाते समय उल्टा ना लगाए। यहाँ पर देखिए, यहाँ चांद सा कटा हुआ होता है, कट होगा वो दोस्तों डीसी लाइन साइड होगा, ये ध्यान रखना है आपको। और ये नीचे लाइन एसी की तरफ, यहाँ पर उल्टा लगाने से बिल्कुल आपकी बनता काम बिगड़ जाएगा दोस्तों। अब चारों कोनों पे हम सोल्डिंग कर देंगे अच्छी तरह से। देखिए बढ़िया एकदम अच्छी तरह सोल्डिंग कर दिया। अब दोस्तों एमओबी फिट कर देंगे इसके अंदर, पुराना एमओबी। ये दोस्तों ओके है। कभी भी दोस्तों फ्यूज रेजिस्टेंस अगर उड़ जाते हैं तो एमओबी को चेक करना बहुत ज़रूरी होता है। मल्टीमीटर से दोस्तों इसकी आउटपुट सप्लाई चेक कर लेंगे। देखिए दोस्तों आउटपुट सप्लाई बिल्कुल ओके आ रही है। पहले भी आ रही थी पर सीरीज लाइन ग्लो हो रहा था। यहाँ पर दोस्तों फाइव वाट के तो सिक्सटी आ रही है, सिक्सटी टू तक ओके है दोस्तों। इसे ग्लो होने के लिए नाइन वोल्ट के एक वाट में नाइन वोल्ट होते हैं, तो नाइन वोल्ट के पाँच है, पाँच नौ के पैंतालीस, पैंतालीस वाट में ये सॉरी पैंतालीस वोल्ट में ये ऑपरेट हो जाएगा। तो यहाँ पर साठ आ रही है, अनलोड पर बिल्कुल ओके आ रही है। एक बार हम इसे चेक कर लेंगे इसकी एम सी बी सी भी सही है या नहीं। तो देखिए फर्स्ट क्लास एम सी बी सी भी बिल्कुल ओके था, फर्स्ट क्लास ग्लो हो रही है। अब दोस्तों हम इसे फिटिंग करेंगे। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आती है, जानकारी आपको अच्छी लगती है तो प्यारा सा लाइक कीजिएगा। और अगर हमारे चैनल पे आप नए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो तो दोस्तों सब्सक्राइब के साथ बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। और दोस्तों आपने पहले से सब्सक्राइब कर रखा है तो तहे दिल से आपको धन्यवाद। अब दोस्तों यहाँ पर रेजिस्टेंस लगा देंगे। रेजिस्टेंस दोस्तों बयासी ओम हाफ वाट में लगाया हमने। यहाँ पर दोस्तों आप टेन ओम से लेकर हंड्रेड ओम के अंदर कोई सा भी लगा सकते हैं।
देखिए फर्स्ट क्लास ग्लो हो रही है दोस्तों। वीडियो में आपको ब्लिंकिंग सा दिख रहा होगा, पर ऐसा कुछ नहीं है। देखिए यहाँ पे हाथ रखते के साथ ही ब्लिंकिंग हट जाती है। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।